हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टू अरू किछन आज की रेस्पी जो लेके आई हूं वह है पीजा का तो आए हम लोग पीजा बनाते हैं तो यह तो पहले मुझे भी पीजा बेस चाहिए ही चाहिए पीजा बनाने के लिए यह रेडिमेट पीजा बेस है स्मॉल साइज का ही है और इसके लिए मैंने जो लिया है समान वह मैं आपको दिखाती हूं वनन हाफ मैंने लिया है थोरे से पनीड एक टमाटर और यह सिंदा में चे इतना लगेगा नहीं यह दो पीस आपका चीज है मुझे यह क्यूब में ही है मेरे पास को यही मैं यूज क आपको दिखाती हूं तो सबसे पहले मैं क्या करूंगी कि इनको बनाने से पहले जो मैं इनकी त्यारी करूंगी तो मैं उसके पहले यह प्लेट में मैं बटर लगा दूंगी ताकि हमारा पीजा बेस उसमें चिक्के नहीं उसके बाद मैं यह सॉस उसके उपर लगाऊंगी इन सबसे पहले मैंने ये कढ़ाई में नमक ले लिया है और इसके अंदर ये रिंग डाल दिया है इसके उपर मैं प्लेट रखोंगी ये नॉर्मल नमक है ये मैं बार बार इसको रियूज करती रहती हूँ ये 10 मिनट तक मैं छोड़ दूँगी कराई को प्री हीट होने के लिए देखिए मैंने सिम करके प्री हीट होने के लिए 10 मिनट तक इसको छोड़ दिया है और अब मैं इसके बाद अपना पीजा का जो टॉपिंग है वह त्यार करती हूँ और मैंने यहां पर थोरे जो पनीर के लिए थे उनको मैंने रेड चिली डाल कर बटर मैं तोड़ा सब्सक्राइब कर रही हूं इसको सौटे कर लोंगी थोरी देखिलिए उसके बाद में यह प्लेट में तो असा मेल्टेड बटर स्प्रेट कर रही हूं ताकि हमारा जो पीजा बेस है वह अंदर से जो नीचे काफी मोश्र रहे ड्राइ ना हो मोश्र उसमें बना रहे इसलिए मैंने इसको ऐसे इसमें लगतिया है इसके बाद में इसके ऊपर पीजा सॉस स्प्रेट करूंगी अच्छी तरह से पीजा सॉस लगाईएगा कंजुसी मत करिएगा क्योंकि जो बेस का टेस्ट है वह इसी स अच्छी तरह से सब तरफ इसको स्प्रेट कर रही हूं देख लें इसको स्प्रेट करने के बाद मैं इसके ऊपर चीज की टॉपिंग दोंगी अगर आपके पास डाइस वाला चीज है तो आप पहले उसको डाइस वाले चीज इस पर डाल दें डाइस वाले हो जो भी हो मौजरिला चीज हो जो भी आपके पास अबलेबल है क्योंकि अभी तो जो अबलेबल है वही यूज करेंगे तो यह में पास थोरे सा डाइसिक वा तो इसके बीज को मैंने निकाल दिया था और इस तरह से मैंने इसको सब तरव इसके बाद मैंने थोड़े से कौन इसके ऊपर इसके बाद कर रही हूं देखें कितना यमीर टंसिंग लग रहा है यह कितना कलर्फूल भी है यह तो अब मैं इसके बाद जो चीज मैंने ग्रेट किया हुआ था राइस वाला वह मैं इसके ऊपर स्पेड कर देरंगी और इसके बाद जो मैंने पनीर को हलका सा रोस्ट कर लिया था बटर के साथ उसको भी मैं अब इसके ऊपर टॉपिंग कर दूँगी इसके आप सब तरफ इसको फैला लें और इसके बाद जो पीजा का हर्बस आता है मेरे पास आल परपस थे तो मैंने आल परपस ही डाल दिया था आपके पास पीजा सिजलर हो तो आप भी डालें तो इस और प्रेटेट पनीर नहीं चीज थे तो मैं उसके ऊपर डाल दिये हैं बचे हुए जितना चीज डालेंगे उतना ही मौश होएगा तो मैं इस पर सिजनिंग कर दे रही हूं इसकी हाफ से इसके बाद मैं यह रेड प्रेपर डाल दूंगी इसके ऊपर आपको जितना स्पाइसी बखाना है उसी साबसे आप रेड प्रेपर डालें और बस यह अब मेरा पीजा बेस त्यार है तो अब यह जाएगा बेक होने के लिए उसके पहले एक और टिप है यह जो किनारे में आप देख रहे हैं ना मैं यहां पे थोड़ी थोड़ी से बटर स्प्रेड कर दूंगे ताकि जो हमारा इसका एजस है वो ज्यादा ड्राइ चुरही ना होissement तो इसलिए मैं एजस पे तो यह तोमी बटर बर्टल सप्रेड करते हैं हुञां 나오 it इसलिए आप इस तरह से बटल इसके एजस पे डिप करते जाएं एजस पे डारेक्ट हीट लगेगा वहाँ पे कुछ भी नहीं है कुछ भी टॉपिंग नहीं है चीज नहीं है तो वह ज्यादा ड्राई हो जाएगा बाकी जुगों पे चीज भी है तो इसलिए वह सेफ रहेंगे सॉप्ट रहेंगे तो अब मैं इसको यहाँ पे समल के डालना करहाई बहुत गरम है इस तरह से यह अंदर चली जाए आप इसी साइस का प्लेट पहले से ही आप चूज कर ले उसके बाद बड़े प्लेट से अपसको ढग दे करीब 20 निट तक के लिए आप इसको बेक होने दे 20 निट के बाद अब हम इसे खोल के देखते हैं तो चलिए देखते हैं फिर खोल कर ओ वाव सी कितना यमी दिख रहा है हमारा पीजा पर अभी यह बन तो गया है लेकिन एक इसमें टिप्स मेरी और इसमें एड करूंगी मैं अगर आपको साफ्टी काना है तो आप ऐसे खा सकते हैं लेकिन मुझे बहुत क्रंची वाला पीजा पसंद है तो मैं इसमें क्रंच लाने के लिए तवे पे ठोड़ एसे बटर च्प्रेड करूंगी मुझे वह पैन क्रंच जो पीजा होता है न हुझे वह क्रिश्पी क्रिश्पिजा वह च्ज्यादा पसंद है तो अगर आपको इसपे क्रिश्प लाना है तो आप इस तरह से करें ने तो आप ऐसे भी खा सकते हैं, तो इस तरह से बटर को फैला दे, यह बिल्कुल आपको पैन क्रस्ट पीजा वाला टेस्ट राएगा, और उसके बाद में पीजा को इस पे, तब आप पहले से हीट करके रखें, क्योंकि मुझे बस इसको एक हीट देना है, बेक तो यह आलर कि बेस में अच्छा सा क्रंच आ जाए, बस दो मिनिट लगेंगे मुझे इसको हीट देके, फिर मैं इसको निकाल लोगी, और फिर मैं आपको इसकी आवाज सुनाती हूँ, कितना यह किस्पी और क्रंच है, तो साथ में टीवी चल रही थी, तो इसकी भी आवाज आ रही थ और यह देखिए, बैक सैड कितना अच्छा से रोस्ट हुआ है, पर इसकी अवाज सुनानी थी मुझे आपको इसलिए मैंने थोरा सा आपको आपको आवाज सुनाया, देखिए कितना क्रंची से है, कितना यह मैं जूसी है, यह उपर से बहुत ही सॉप्ट है, और नीचे से बहुत ही क्रंची क्रंची सा है, तो आप इसे खाईए, खिलाईए, और फिर मुझे अपने एक्स्पेरियंस ज़रू सेर किजी, तो कैसे लगी आज की यह पिजा रेसिपी, तो गाईज, टेक क्यार, स्टे एट होम, तो उन्हें मिलते हैं नेक्स रेसिपी में, ओके बाई, झाई!